दोस्तों, क्या अभी भारत माता की सेवा कर रहे पचहत्तर परसेंट सैनिक अयोग्य हैं? Agniveer ही क्यों, सदनवीर भी लागू कीजिए लोकसभा राज्यसभा में। हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों, सरकार का जो यह नया नियम आया है Agnipath, Agnipath में अग्निवीरों की बहाली होगी चार साल के लिए। तो मेरा तो मानना है कि ये सारे विभागों में लागू कर दिया जाए। आईएएस आईपीएस अगर आप बनते हैं, यूपीएससी कंप्लीट करते हैं, तो चार साल पहले आपकी सेवा रहेगी, उसके बाद आप चार साल के बाद रिटायर कर दिए जाएंगे, जिसमें से 25 परसेंट लोग जो योग्य होंगे, क्योंकि शुरू में जो बहाल होते हैं वो शायद योग्य नहीं होते हैं, तो 25 परसेंट लोग जो योग्य होंगे उन्हें रखा जाएगा, बाकी बाकी 75 परसेंट को ब्लॉक में क्लर्क की नौकरी में आरक्षण दे दिया जाएगा, या फिर वो रिटायर हो जाएंगे, जो उनकी मर्जी होगी करेंगे, क्योंकि वहाँ से जो निकलेंगे आईएएस की ट्रेनिंग से या आईपीएस की ट्रेनिंग से, वो तो उन्नत किस्म के इंसान होंगे। उसी तरह से सदनवीर होने चाहिए, चार पाँच साल के लिए लोकसभा के लिए कोई ना चुना जाए, छः माह आठ माह या अधिकतम साल भर के लिए चुना जाए। जो योग्य हो पच्चीस परसेंट उनको उसमें रखा जाए, क्योंकि बहुत सारों पे क्रिमिनल चार्जेस लगे होते हैं और भी बहुत सारे चार्ज होते हैं या अच्छा से परफॉर्म नहीं करते हैं, तो उनको रखा जाए, बाकी पचहत्तर परसेंट को रिटायर कर दिया जाए और उन्हें नगर पालिका, नगर निगम, जिला परिषद वगैरह में आरक्षण दे दिया जाए ताकि उनकी रोजी रोटी चलती रहे, या फिर वो जो करना चाहें वो करें। उसी तरह से प्रोफेसर पद के लिए जो बहाली होती है उसमें भी चार साल का टेन्योर रखे कि चार साल तक सभी लोग रहेंगे, बाकी उसमें जो 25 परसेंट योग्य होंगे वो आगे कैरी ऑन करेंगे और बाकी जो 75 परसेंट होंगे उनको प्राइमरी स्कूल में आरक्षण दे दिया जाए कि प्राइमरी स्कूल की बहाली में इनको आरक्षण का लाभ मिलेगा। इसी तरह से तो हर विभाग में करना चाहिए, देश तो एकदम बिल्कुल तरक्की कर जाएगा, क्योंकि जो प्रोफेसर पद पे नियुक्त हुए हैं वो अगर प्राइमरी स्कूल के बच्चों को पढ़ाएंगे तो प्राइमरी स्कूल के बच्चे तो निहाल हो जाएंगे। दोस्तों, क्या यह नियम सिर्फ गरीब के बच्चों या निम्न मध्यम वर्गीय परिवार के बच्चों के लिए ही लागू है, जो सेना में बहाली के लिए दिन रात एक किए हुए रहते हैं? सुबह से उठकर चार बजे सुबह में जब सब लोग सो रहे होते हैं वो सड़क पे दौड़ते रहते हैं। अगर ये नियम सिर्फ उनके लिए है तब तो अच्छी बात नहीं है, लेकिन अगर ये सारे विभाग में लागू कर दिया जाए तो इससे बढ़िया नियम मेरे हिसाब से कुछ कोई भी नहीं हो सकता। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। Okay, bye.